प्रमुक प्रति पक्सी नेकपा एमाले ले जनता को स्वास्थे मा गंभीर हुना सरकार को ध्याना कर्शन गर आयको छा। प्रमुक प्रति पक्सी नेकपा एमाले ले जनता को स्वास्थे मा गंभीर हुना सरकार को ध्याना कर्शन गर आयको अबस्था मा गंभीर हुना स्वास्थे मा जोर्ड़ दिनू भाई। प्राइब टारा चाहिनु एसको भयानक अवस्तावड़ा आमी टारा चाहिनु तेसकार ले माज़ शमानी शवामुख मौधे मारफद नेपाल सरकार को स्वास्ते मंतरा लेको एसमा गंब द्याना करश्न चाहां चौ तरह यह खाल को इस्तिती नेपाल मन ना शनना कानिंती प पर ले तब मत यह हमी एस पर जोगी ना सक्षों त्यो सतरक्रता हमीले अपनाउन पर ले क्रामा स्वामुख मौधे मारफद बनना चाहां चौ तेसे गरी स्वामुख मौधे आज वियाना शमन को डाटना हरने हो बने काश्मांड उपत्यकामा चाहुतिस जाना है जाना है अरो पुष्टिवाय का चन यो 34 जाना पचास लाख मांचे बस्नेठाव मा चाहुतिस जाना ठुलो संग्या है ना बनना शकिंच तरह जा एक किसिम को महामारी ने हो इसला है क्ये बंदर अचा स्वामुख मौधे बने एक जाना मत यह है जाना को डिरामी काही देखा पर ब बने को सामन्ने ते हाईजा समुधा इस्तर मा फाइले को सा बनने को पुष्टियों यो का समुधा इस्तर मा गई चाहे को चाहे को सा काष्पंडु का खाने पानियार मा पाईपर मा डाल मीशिये को सा ट्यांकर बड़ा सप्लाइगर ने पानियार सुद्द चाहे ना जार सप्लाइगारने पानियर शुद्ध छाइन मुलत यो पानिका स्वार्शर्मा हाईजा का किटाहड वरू जीबांड वर देखा पढ़े का सनर यो यह उता समुधा इस्तरमा फईलियरेको चा एकी सिम्ले बनने वनियो माहमारीको इस्तिति उत्पन्न भायरेको चा एसलाई किस देखा पर वने पनी डबलु यह उले जना स्वास्थे सरुकार इस्तानिय जना स्वास्थे सरुकार इस्तानिया जना स्वास्थे सरुकार इस्तानिया जना स्वास्थे सरुकार इस्तानिया जना स्वास्थे सरुकार इस्तानियरेको चाहिए सरुकार इस्तानियरेको चा करनाली अन्य दुर्गम इस्थानर मा तराई मोदेश का बाकलो बस्तियर मा भाईजा को संक्रमन बर्दे गया वने हामी यो कंट्रोल गरने इस्तितिवंदा ध्याई पायर पुख्चों ध्याई मानी सरको जीवन जोखिमा उने खत्रा बर्दे गया गुचा तैसेले कारको यस्मा गंडियानार कर्शनकरन चाहां चू शर्पय कहने पाणियर प्यूने पानिक आणियर एक पड़क गुण इस्तर संगीचे ने तोलेए चेक जाहाउ नू पर गटा यू सप्लाई गरने टेंकरर ओ सप्लाई गरने जार का पानियर को अवस्ता केचा तैसमा अहिले को अवस्था मा आम जनतालाई सचेद गराउने जस्ता कदम चालनू पर्ने मा सरकार निद्रा को अवस्था मा रहे को वहां को भनाई चा